हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। तो आज हम कोदो मिलेट्स का खिचड़ी बनाने जा रहे हैं। बिल्कुल 10 से 15 मिनट में ये खिचड़ी बन के तैयार हो जाता है और ये बहुत ही ज़्यादा हमारे हेल्थ के लिए बेनिफिशियल है, जैसे कि ये हमारे वेट लॉस में मदद करता है, हमारे हड्डियों को मजबूत बनाता है। मिलेट्स में बहुत ज़्यादा फाइबर होता है, तो इसे अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करें। तो यहाँ पे मैं लगभग थ्री फोर्थ कटोरी के करीब कोदो मिलेट ले रही हूँ। ये देखिए इस तरह से होता है कोदो मिलेट। तो इसे हम एक बॉल में डालेंगे और इसे अच्छे से रगड़ रगड़ के तीन से चार पानी से धोएँगे। ये देखिए मैं एक बार आपको धो के दिखाती हूँ। एक वॉश में देखिए ये पानी कितना ज़्यादा गंदा हो गया। तो इसी तरह से हमें तीन से चार पानी से धोना है जब तक पानी साफ़ ना हो जाए। और इसे तीन से चार घंटे के लिए हम फूलने के लिए रख देंगे। तो तीन से चार घंटे में पानी से भिगो के मैंने रख दिया है। तो जितना मैंने मिलेट्स लिया था उसका थ्री फोर्थ मैं दाल ले रही हूँ। आप चाहे तो पूरी कटोरी भी ले सकते हैं। ये देखिए मिलेट्स हमारा कितना साफ़ है। तो दाल और मिलेट्स को एक पानी से और धो लेंगे। मैंने कुछ इसके लिए सब्जियाँ काटा है। तो यहाँ पे मैं छः से सात कलियाँ लहसुन, यहाँ पे मैं बीन्स ले रही हूँ, गाजर, कद्दू ले रही हूँ, शिमला मिर्च, टमाटर और प्याज। आप चाहें तो अपने मनपसंद की और भी कोई सब्ज़ी ऐड कर सकते हैं, नहीं तो जो सब्ज़ी पसंद ना हो तो उसे स्किप कर। तो कुकर में एक से डेढ़ चम्मच तेल डाला है, जीरा, एक लाल मिर्च, एक तेज़पत्ता, थोड़ा सा एक चुटकी भर हींग और जो लहसुन लिया था उसे थोड़ा सा सौटे करें। जो हमने प्याज काट के रखा था उसे भी लगभग तीस सेकेंड तक इस तरह से फ्राई कर लेंगे। और जो सब्जियाँ हमने काट के रखी थी वो इसमें डाल देंगे। बस हमें अभी टमाटर को नहीं डालना है। उसके साथ ही बस बेसिक से मसाले, तो आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच धनिया, तीखे के अनुसार लाल मिर्च डालें, उसके साथ ही थोड़ा सा गर्म मसाला और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, लगभग थ्री फोर्थ चम्मच मैंने नमक डाला है। और इसे मिक्स करते हुए लगभग एक मिनट तक इस तरह से फ्राई करना है। मसाले हल्के से भुन जाने चाहिए, इसे ओवर कुकिंग हमें बिल्कुल भी नहीं करना। तो यहाँ जो हमने मिलेट्स और दाल को धो के रखा था वो डाल देंगे और साथ ही टमाटर डाल देंगे। बिल्कुल तीस सेकंड तक इसे मिलाते हुए हमें फ्राई करना है। इस तरह से ये मिलेट्स का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। ये डायबिटीज़ के लिए तो रामबाण है, डायबिटीज़ वाले इसे ज़रूर ट्राई करें। तो यहाँ देखिए ये अच्छे से भून चुका है। तो अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो जितना मिलेट्स और दाल लिया था उसका डेढ़ गुना हम ये पानी डालेंगे और इसे अच्छे से इस तरह से मिक्स कर लें। और लो टू मीडियम फ्लेम पे हम इसे दो सीटी लगाएँगे, उससे ज़्यादा आपको नहीं लगाना है। तो फिर जब ये ठंडा हो जाएगा तो ये देखिए मैं सीटी खोल रही हूँ, कितना बढ़िया हमारा खिचड़ी का टेक्सचर आया है, कितना अच्छा लग रहा है देखने में। आप इसे घर में ज़रूर बनाएं, बहुत ही हेल्दी है ये। ऊपर से आप इसे घी डालकर खाएं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। वीडियो पसंद आए।